दोस्तों, आखिर नमक से सबसे जल्दी लोग धनवान क्यों हो जाते हैं? क्यों नमक से सबसे जल्दी पैसा चुंबक की तरह आता है? जानिए इसके पीछे की सच्चाई। दोस्तों, नमक जो हर घर में बड़े ही आसानी से मिल जाता है। आपको बता दें, खाने में नमक कम हो तो वो खाना बेस्वाद लगता है। थोड़ा सा नमक आपके खाने को लजीज बना देता है। जब से नमक की खोज हुई है, तभी से ही ये माना जाता रहा है कि इसमें नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने की अद्भुत शक्ति होती है। वास्तु विज्ञान के अनुसार नमक घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बहुत तेजी से करता है। कहा जाता है कि जहां पर नमक नहीं तो वहां पर भूत प्रेत वास करते हैं और ऐसे घरों में सुख समृद्धि भी नहीं होती। ऐसे में हम ये जानते हैं कि नमक का ये उपाय करने से सबसे जल्दी व्यक्ति धनवान क्यों हो जाता है। तो चलिए जानते हैं नमक का वो चमत्कारी उपाय जो रातों रात बदल सकता है आपकी किस्मत। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार नमक में एक अलग तरह का आकर्षण होता है और इसी वजह से नमक का इस्तेमाल कई मंत्र और तंत्र के टोने टोटके में भी किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट कर सकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करता है। कुछ लोग तो वशीकरण के लिए भी नमक का बहुत उपयोग करते हैं। तंत्र के अनुसार अगर नमक को सही तंत्र मंत्र के साथ प्रयोग किया जाए तो ये आपको रातों रात धनवान भी बना सकता है। दोस्तों, नंबर वन, नमक और कांच ये दोनों ही राहु के कारक होते हैं। इसीलिए यदि आप नमक को कांच की प्याली में भरकर शौचालय स्नान में रखेंगे तो वहां से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। साथ ही इस उपाय से वहां मौजूद सूक्ष्म कीटाणु नष्ट होते हैं। शौचालय में सबसे अधिक नकारात्मक ऊर्जा होती है, ऐसे में यह उपाय उसे दूर कर देगा। दोस्तों, नंबर टू, नमक का पोछा करे माला माल। वैज्ञानिक दृष्टि से भी ये उपाय बहुत कारगर है। जब भी आप घर में पोछा लगाएं तो उसमें कुछ नमक मिला दें। हफ्ते में कम से कम एक दो बार नमक का पोछा अवश्य लगाएं। शीघ्र ही धन की प्राप्ति अवश्य होती है। ये नमक पूरे घर को सकारात्मक ऊर्जा से भर देता है और घर की तरक्की के लिए नमक से पोछा हमेशा लगाना चाहिए, क्योंकि सकारात्मक ऊर्जा लक्ष्मी को भी घर में प्रवेश करने के लिए आकर्षित करती है। दोस्तों, नंबर थ्री, नमक को कांच की प्याली में भरकर और उसके अंदर चार पांच लौंग डाल दें। ऐसा करने से घर में धन की बरकत हमेशा बनी रहती है और माता लक्ष्मी भी प्रसन्न रहती है। दोस्तों, नंबर फोर, नमक वाले पानी से हाथ पैर धोने से या स्नान करने से बहुत अधिक लाभ होता है।
इससे आपका शरीर फ्रेश होता है और अंदर पॉजिटिव एनर्जी आती है। साथ ही नमक वाले पानी से स्नान करने से नींद बहुत अच्छी आती है और बीमारी भी छू नहीं सकती। दोस्तों नंबर फाइव, व्यक्ति को सबसे ज़्यादा लाभ तब होता है जब वो ये उपाय करे। हर शनिवार के दिन थोड़ा नमक, 200 ग्राम काली दाल, 500 ग्राम चावल और लाल सूखी मिर्च, इन सभी चीज़ों को दान करने पर व्यक्ति का भाग्य प्रबल होता है। दौलत शोहरत बड़े ही आसानी से उसे प्राप्त होती है। शनि की कूट दृष्टि भी समाप्त हो जाती है। ऐसे में धन की देवी माता लक्ष्मी आपसे बहुत प्रसन्न होती है। इसीलिए ये काम अवश्य करें, क्योंकि ये काम मैं भी करता हूँ और मुझे इसका लाभ भरपूर तरीके से होता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं धन की देवी माता लक्ष्मी सदैव आपके साथ रहे, हर सुख दुख में माता रानी साथ दे, तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें जय माता लक्ष्मी। और हाँ, एक लाइक तो बनता है।